हेलो स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे क्लास 10 एक्सरसाइज 6.4 एक्सरसाइज 6.4 में देखेंगे हम हमारे पास है एरिया ओफ ट्रेंगल्स के लिए कोई भी दो ट्रेंगल्स दे रखी है हम उनका एरिया किसे फाइंड करते हैं देखो फर्स्ट हमारे पास क्या है लेटे ट्रेंगल ABC सिमिलर है ट्रेंगल DEF दो ट्रेंगल्स है एक ट्रेंगल ABC एक ट्रेंगल DEF दोनों सिमिलर है और दोनों का एरिया दे रखा है 64 cm स्केर यह जो हमार पास इसका एरिया है हमार पास 64 और दूसरी हमार पास जो DEF उसका एरिया दे रखा 121 cm स्केर IF EF is equal to 15.4 और EF हमार पास कितना है 15.4 फाइंड BC तो हमें ABC है यह फाइंड करेंगे कैसे देखो एरिया ओफ ट्रेंगल हमेंने पहले भी बताया था कि कोई भी हमार पास दो ट्रेंगल हैं अगर दोनों ट्रेंगल सिमिलर है ठीक है तो हम कैसे निकालते हैं उसका एरिया के लिए अभी देखो एरिया ओफ ट्रेंगल ABC डिवाइड बाइ पास जिसका है लुक है तो यह पास गिवन था हमने ले लिया एरिया ओफ ट्रेंगल ABC बॉलते हम इसको तो ब जरी तो अ हability कि मैसे अगर टwe all बेड श्केर कह लिए इसकी AB और इसकी क्या आजरी दीड एका स्केर AB square by DE square AC square by DF square और BC square by EF square कि नहीं भी इन तीनों में से कोई भी side दे रखियों में उसका square कर देंगे तो वो हमारे पास area के equal होगा given that अब देखो given में क्या है EF is equal to 15.4 cm और area of triangle ABC में दे रखा 64 cm square area of triangle DEF में दे रखा 121 cm square हमारे पास कोण है BC दे और EF इन दोनों में relation निकालना है तो लिखेंगे area of triangle ABC upon area of triangle DEF is equal to area of triangle ABC में से मने क्या ले लिए जो find करना है BC और इसमें से क्या ले लेंगे proportional कोण है EF और तो पूरे का square अलग अलग लिखो यह पूरे का square अब यह हमारे पास कितना है 64 और यह कितना है 121 is equal to BC का square by 15.4 का square अब 64 by 121 दोनों का square है square को उदर लेके जाएंगे तो क्या होजएगा root होजएगा तो BC by 15.4 is equal to square root of 64 by 121 64 है किसका है 8 का है हमारे पास और 121 है वो किसका है 11 का है तो क्या है 8 by 11 अब 15.4 इदर divide में है इदर लेके हैंगे multiplying में आएगा तो 8 by 11 multiplying 15.4 11 से हम इसको cancel कर देंगे क्या आजाएगा 1.4 तो हमारे पास क्या आया 1.4 और 8 की हमने multiply कर दें यह आजाएगा 11.2 cm Next हमारे पास question number 2 Diagnols of a trapezium एक trapezium के diagonals A, B, C, D with A, B parallel to D, C intersect each other at point O हमारे पास A, B, C, D एक trapezium है जिसमें A, B और C, D parallel sides हैं और उसके दोनों diagonals हैं वो O point पर intersect करते हैं If A, B is equal to 2 C, D और जो A, B है वो किसके equal है 2 times of C, D के equal हैं Find the ratio of the area of the triangle A, O, B and triangle C, O, D हमें ratio निकालने हैं दो triangles के area की किस-किसकी A, O, B and C, O, D इन दोनों triangles का जो area हैं उसकी ratio find करेंगे कैसे देखो हमारे पास क्या है कि C, D है वो किसके equal A, B है वो किसके equal है 2 times of C, D के equal है अगर यह हमारे पास X है तो यह कितना आ जाएगा 2X कैसे since A, B parallel to C, D हमारे पास given है कि जो A, B है वो किसके parallel है C, D के parallel तो angle O, A, B angle O, A, B यहाँ पर जो angle बनेगा वो किसके हमारे पास opposite बनेगा यह जो angle है यह इसके opposite बनेगा alternate angle दिखा देंगे angle O, C, D का और फिर हमारे पास इधर जो angle है वो क्या ज़ेगा एंगल O, B, A इसका alternate कहा दिखा देंगे यहां दिखा देंगे एंगल O, D, C यह हमारे पास दोनों points निकाल लिए दो parallel sides हैं तो उसे हमने points निकाल ले अब हमारे पास triangle क्या है triangle A, O, B and triangle C, O, D दोनों में similarity दिखाने है तो हमने यह दोनों angle equal दिखा दिए कौन से कौन से कि यह जो angle यह इसके equal यह angle इसके equal है दो angle हो गए थर्ड हमारे पास already equal होगा vertically opposite angle हो जाएगा तो क्या लिख देंगे angle A, O, B is equal to angle C, O, D vertically opposite angle और यह दोनों आपने उपर दिखाई रखे हैं कि alternate interior angles are equal तो क्या बोल देंगे triangle A, O, B और triangle C, O, D दोनों कैसी है similar triangles है by A, A, A angle angle similarity से अब हमें निकालना है किसकी ratio area of triangle A, O, B area of triangle C, O, D तो ratio में लिखेंगे area of triangle A, O, B divided by area of triangle C, O, D किसके equal होगा हमारे पास जैसे numbers में तो दे नहीं रखा है यह 5 है, यह 3 है, यह 2 कुछ नहीं दे रखा हमें सिर्फ यह पता है कि जो A, B है वो C, D के 2 times है तो A, B की जिगए हम क्या लख देंगे 2 times of C, D अब देखो A, B by A, O, B से हमने क्या ले लिए A, B divided by C, D पूरे का hall square करते है क्योंकि side guard square करते है जब वो मेरी है निकालते है Since, A, B, A, B किसके इकवल है 2 times of C, D के तो A, B की जिगए मैंने क्या रख दिया 2 times of C, D divided by C, D पूरे का hall square कर देंगे C, D से C, D cancel हो जएगा तो क्या है, 2 by 1 2 का square क्या आजएगा, 4 और 1 का square, 1 तो क्या आजएगी ratio, 4 ratio, 1 Next है हमार पास question number 3 In the following figure आपको एक figure दी गई है इसके अंदर A, B, C and D, B, C are two triangles है अब A, B, C A, B, C और दूसरी हमार पास triangle क्या है D, B, C दो triangles दी गई है, on the same base B, C किस base पर हैं दोनो B, C base पर ये जो मार पास दोनों triangle का base है एक तो इदर बनके से A, D intersect B, C at O और जो A, D है वो intersect कर रहा है एक दूसरे को कहां point O पर A, D और B, C show that हमें प्रूव करना है triangle of A, B, C area of triangle A, B, C upon area of triangle D, B, C किसके equal हैं A, O by D, O के A, O by D, O के equal हैं ये हमें प्रूव करना है देखो कैसे ये हमारे पास दे रख रहा है figure let us draw two perpendicular हमने क्या क्या जो ये हमारे पास गिवन था हमने दो perpendicular draw कर लिए एक इदर से A, P perpendicular draw कर लिए और C point से हमने C, M दो perpendicular हमने draw कर लिए A, B, C, D कहा है points A, B A, B, C, D ठीक हैं तो हमने दो perpendicular draw कर लिए let us draw two perpendiculars A, B and A, D, M C, M सोरी क्या आएगा है आपर C, M हमारे पास दो perpendicular draw होगे on the line B, C किस line पर B, C line पर तो we know that area of triangle 1 by 2 multiply, base, multiply, height अब हमारे पास क्या है area of triangle area of triangle का formula 1 by 2 multiply, base, multiply, height area of triangle ABC ABC का जो हम area निकाल लेंगे वो हमारे पास किसके equal आजएगा अगर ABC का area निकाल रहे है तो हमारे पास यह triangle हो गई और इसमें हमारे पास क्या आजएगा BC तो हमारे पास क्या आजएगा इसके अंदर ABC ABC का अगर हमने area निकालना एक मिनुट पीटा confusion है ABCD ठीक है यह थोड़ा सा मैंने लिखने में चेंज कर रखा है तो एक मिनुट मैं ठीक करती हूँ देखो यह है तो यहाँ पर क्या आएगा DM DM हमने perpendicular draw कर रखा है अब देखो area of triangle ABC ABC जो triangle उसका area निकाल लेंगे तो क्या formula था 1 by 2 multiply base multiply height तो 1 by 2 base हमारे पास क्या हो जाएगा BC और height हमारे पास कितनी हो जाएगी AP अब इसका area निकाल लेंगे तो क्या आजाएगा 1 by 2 multiply base क्या आजाएगा BC और इसमें height हमारे पास क्या आजाएगी DM 1 by 2 से 1 by 2 cancel BC से BC cancel क्या आजाएगा AP upon DM तो हमारे पास ये जो perpendicular है दोनों का ये क्या आजाएगा proportional इन triangle APO अब हमारे पास AP और DM इनको दिखाने के लिए हमने क्या लिया एक triangle ले लिए APO और इदर से हमारे पास triangle है उसका नाम क्या है DM एक हमने ये triangle ले लिए दोनों triangles के अंदर हम similarity दिखाएंगे कैसे angle APO P के उपर 90 degree का angle है इदर हमारे पास क्या है angle DM ये भी 90 degree का angle है दोनों में क्या आजेगा 90 degree next हमारे पास क्या है angle AOP यहाँ पर जो angle बनेगा उसका vertically opposite इदर बनेगा तो क्या लिखेंगा angle AOP is equal to angle DOM vertically opposite angle और किसे भी triangle के दो angle equal दिखाएंगे तो थर्ड दिखाने के भी जरूरत नहीं होती triangle DAPO similar है triangle DM में O by angle angle is similarity तो दोनों triangles similar होगी अब दोनों triangles similar हैं तो corresponding parts भी similar होगी जो AP है वो किसके proportional होगा AP proportional होगा DM के और AO है वो किसके proportional होगा और यह पूरा का पूरा जो AP by DM है यह क्या था हमारे पास area of triangle ABC इसमें लिख लेंगे using first using first में हमने क्या कर दियां कि जो first है उसमें AP by DM था वो किसके equal था हमारे पास area of triangle ABC by area of triangle DBC तो इस पूरे की जगा हम क्या रख सकते यह लग दिया area of triangle ABC by area of triangle dbc किसके equal आगया? a o by d o के equal next है मार पास question number 4 if the areas of two similar triangles are equal कोई भी दो similar triangles है उनका area equal है prove that they are congruent तो prove करना वो दोनो triangles congruent है let us assume that two similar triangles हमने दो similar triangles मान ली एक triangle a b c और एक triangle p क्या हुआ दोनो similar अब area of triangle a b c proportional to area of triangle p क्या हुआ अगर दोनो triangles similar है तो a b by p क्या हुआ area का formula लगा दिया all square is equal to b c by क्या हुआ का square और is equal to a c by p r square is equation number first नाम दे लिया given हमारे पास क्या है कि area of triangle a b c equal triangle p क्या हुआ हमारे पास given area of two similar triangles are equal दोनो similar triangles का area क्या है equal अगर दोनों triangles का area equal है तो हमारे पास यह किसके equal आएगा देखो area of triangle ABC upon area of triangle P, Q, R is equal to 1 कैसे है यह 1 के equal यह मैं आपको बताते हूँ दो हमारे पास similar triangles है अगर दोनों हमारे पास similar triangles है तो हम इसमें से निकाल सकते हैं कि दोनों का जब area equal है तो इसके जगे B, B हम क्या रख सकते area of triangle ABC रख देंगे दोनों equal है तो उससे पूरा cancel होके क्या आएगा 1 तो putting this value in equation first equation first में put कर देंगे तो area क्या 1 के equal और उदर क्या था AB by P क्या हूँ square BC by क्या UR square और AC by क्या PR square अब सब क्या equal है आएगा P क्या हूँ को उदर लेके जाएंगे क्या आजएगा AB is equal to P क्या हूँ इसी तरह जब first core इसको equal second और इसको equal रखेंगे तो क्या आजएगा BC by BC is equal to क्या UR और third से क्या आजएगा AC is equal to PR अब हमारे पास sides equal लागे, sides equal लागे तुम क्या बोल देंगे congruent by side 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 triangle ABC है वो congruent triangle P क्या हूँ है by S से S next है हमारे पास question number 5 D, E and F are respectively the midpoints of side AB, BC and CA of triangle ABC एक triangle हमारे पास ABC है जिसके अंदर D, E and A F midpoints है किसका A, B का midpoint D, A, C का F और B, C का E of triangle ABC find the ratio of area of triangle हमें दोनों जो triangle से उनके area का ratio निकालना है किस-किस का triangle ABC and triangle D, E, F दोनों के area का ratio देखो D, E, F are the midpoints of ABC जो D, E, F है वो दोनों midpoint है किसके A, B का B, C और C A का सभी के midpoints है और D, E है वो parallel है किसके B, C के parallel है first में हमने शुब से second exercise में हमने एक theorem की थी B, P, T theorem और क्या गया रखा था कि 2 midpoints को जब मिलाने से एक line draw कर रखी है तो वो हमारे पास third line के equal होती है या parallel होती है और उसके half के equal होती है तो D, E parallel है किसके B, C के D, E हमारे पास क्या आ जाएगा parallel है B, C के और हमारे पास यह जो D, F है D, E तो हमने parallel प्रूव कर दी कि यह जो D, E है यह किसके parallel कर दी A, C के प्रूव कर दी तो जो D, E है वो किसके equal होगा A, C के half के equal होगा अब आगे देखो कैसे करेंगे इंट्रेंगल B, E, D अब हमारे पास दो ट्रेंगल बनगी B, E, D और दूसरी हमारे पास क्या बनगी B, C, A एक तो पूरी की पूरी ट्रेंगल है और एक इसकी B, E, D कि यह आफ वाली हैं तो इस त्रैंगल को घो कर सकते हैं समिलर दिखा देंगे कैसे यह जो ट्रैंगल है यह पूरे कि सिमिलर बेस हमारे पास क्या आ जाएगा एस दो लेके चलो कैसे इन ट्रेंगल B, E, D हैं ट्रेंगल B, C, A अब ट्रेंगल B, E, D यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो किसके एक्वल होगा ट्रेंगल B, C, A के एक्वल B, C, A के एक्वल क्यों कि दोनों के जो corresponding angles है वो equal होता है तो अगर ऐसे दो lines draw कर रखें तो इसका corresponding angle इसके corresponding होगा इसके corresponding तो क्या लिख दें corresponding angle से थर्ड हमारे पास क्या आजेगा triangle E, B, D E, B, D यहाँ पर जो angle बनेगा और दूसरा हमारे पास क्या है triangle पूरी की पूरी उसमें भी क्या आजेगा C, B, A तो दोनों में triangle B हो क्या आगया common आगया तो क्या आजेगा common angle तीनों हमने equal दिखा दिये तो क्या बोल देंगे triangle B, E, D similar है triangle B, C, A by angle, angle A, angle C अब हमारे पास रेशो निकालनी है तो हम रेशो कैसे निकाल लेंगी इन दोनों की निकाल देंगी triangle B, E, D area of triangle B, E, D upon area of triangle B, C, A अब is equal to किसके आजेगा B, E, D में से हमने क्या ले लिया D, E ले लिया और इसका क्या है A, C क्योंकि हमें कोई भी part लेना है कोई भी side ले सकते हैं दोनों की जिसका proportional है अब D, E हो proportional है A, C के तो D, E by A, C का whole square और जो हमारे पास D, E है वो किसके equal है 1 by 2, A, C के equal है तो इसको हम क्या लिख देंगे 1 by 2, A, C area of triangle B, E, D is equal to area of triangle B, C A, कैसे आजाएगा 1 by 2, A, C 1 by 2, A, C और upon में क्या आजाएगा A, C और पूरे का square है A, C से A, C cancel हो जाएगा यह क्या आजाएगा 1 by 4 अब area of triangle B, E, D किसके equal है इसको उदर लेके गई 1 by 4 area of triangle B, C, A कि जो हमारे पास यह है यह total का क्या है fourth part है इसका fourth part है हमारे पास total का similarly, इसी तरह से हम क्या बोल सकते हैं कि C, E, F है वो भी क्या होगी इसके fourth part के equal होगी area of triangle C, E, F is equal to 1 by 4 area of triangle C, B A, इस पूरे triangle के area of, और यह जो हमारे पास है यह भी किसके equal होगी पूरी के fourth के equal होगी यह भी 1 by 4 area of triangle A, B, C अब यह जो हमारे पास तीन triangle है यह तो हमने प्रूव कर दी कि यह total के fourth part के equal है उसके बाद हमारे पास अब ज़गा total में हमारे पास चार triangle में से तीन का तो हमने निकाल दिया fourth हमारे पास क्या है D, E, F, E हम निकाल देंगे कैसे area of D, E, F किसके equal होगा total हमारे पास जो triangle का area है पूरे में से हम इन तीनों का area minus कर देंगे area of triangle A, B, C में से minus कर देंगे area of triangle D, B, E minus area of triangle F, E, C area of triangle A, D F, तीनों का minus कर दिया तो क्या आ जाएगा area of triangle D, E, F is equal to area of triangle A, B, C और ये 3 times क्या आ जाएगा 1 by 4, 1 by 4, 1 by 4 तो क्या आ जाएगा 3 by 4 area of A, B, C इसमें से इसको minus कर देंगे by में 1 लगा दिया 4 LC हम आ जाएगा 4, 1 जा, 4, 4 में सित्री जाएगा 1, 1 by 4 area of triangle A, B, C अब इसको हम आ पोजेट साइड लेके जाएगे तो क्या आ जाएगा area of triangle D, E, F divided by area of triangle A, B, C किसके equal आ जाएगा 1 by 4 तो इसको हम क्या लिख देंगे 1 ratio of 4 के equal है Next हमारे पास question number 6 Prove that The ratio of the areas of two similar triangles Is equal to the square of the ratio of their corresponding median हमें क्या प्रूव करना The ratio of the area कि उनका जो ratio of the area of two similar triangles दो similar triangles है उनकी area की जो ratio है Is equal to the square of the ratio किसके ratio के equal है Scare of the two medians है जो उनके medians है उसके भी square के equal है Means हमें क्या प्रूव करके दिखाना है कि जो AD और PS हो हमारे पास है Median दे रखा है तो उसके लिए हमें प्रूव करके दिखाना है ठीक है अब देखो कैसे ये दे रखा है आपके पास figure Let us assume that हमने मान लिए दो similar triangles है ABC and triangle P, Q, R अब इसके अंदर AD और PS हमारे पास क्या है Median है और दोनों triangles अगर similar है तो कही ना कहीं से हमारे पास है दोनों proportional भी होंगी sides AB by P क्या हूँ और AC by P आ रा जाएगा और BC by क्या हूँ ये मारे पास equation first है फिर हमारे पास अगर sides proportional है तो similar थी तो angle B equal होंगे angle A है वो angle P के equal angle B angle क्या हूँ के equal और angle C angle R के equal इसको equation number 2 नाम दे दिया हमने since AD and PSR median अब हमारे पास AD और PS है वो क्या है median है तो हमारे पास ये BD है ये किस के equal होगा total के half के equal होगा BD और DC वो किस के equal आ जाएगे BC by 2 के means half के equal इसी तरह से क्या हूँ S और SR किस के equal हो जाएगे क्या हूँ R के half के equal हो जाएगे equation first first equation में हमने apply कर दिया AB by P क्या हूँ और BC है इसको भी मैंने 2 से डिवाइड कर दिया इसको भी 2 से डिवाइड कर दिया तो BC by 2 BC by 2 किस के equal है BD के equal रख दिया तो BD आजएगा और क्या हूँ R by 2 किसके equal है या क्या हूँ S के equal तो BD by क्या हूँ S is equal to थर्ड हमारे पास क्या था AC by PR इसके लिए हमारे पास equation number 3 बन गी इंट्रेंगल ABD अब हमारे पास triangle बन गी ABD and triangle P क्या हूँ S से दोनों में हम similarity दिखा देंगे दोनों में similarity क्या है AB और P क्या हूँ AB proportional है P क्या हूँ की ठीक है और जो angle B है वो angle क्या हूँ के equal है और थर्ड हमने क्या प्रूव कर दिया कि हमारे पास जो BD है वो proportional है क्या हूँ S के तो तीनों से हम प्रूव कर देंगे एक तो angle B is equal to angle क्या हूँ कौन हमारे पास है दोनों में equal है और AB by P क्या हूँ is equal to BD by क्या हूँ है इस दोनों third से हमने प्रूव किया था दो अगर हमारे पास similarity दिखा दी तीन दो side हो गए एक angle हो गया तो triangle ABD similar है triangle P क्या हूँ S by SS S A S side angle side से अब AB by P क्या हूँ is equal to BD by क्या हूँ is equal to AD by PS तो इसमें similarity third हमारे पास क्या आ गई AD by PS की आ गई यह equal आ गया तो अब हमें निकालना किसके लिए area के लिए ratio तो area of triangle ABC by area of triangle P क्या हूँ R किसके equal होगा AB by P क्या हूँ square BC by क्या हूँ R square और AC by P R square इसके equal होता है अब इसके लिए हम use कर लेंगे by equation first and fourth first or fourth equation में क्या दे रखा था कि यह सभी किसके भी equal AD by PS median के भी equality दिखा रखी है तो हम area of triangle ABC के लिए कर देंगे area of triangle ABC by area of triangle P क्या हूँ R किसके equal हो जगा square कर देंगे AD by PS का whole square यह यह में प्रूव करना था next question number seven prove that the area of an equilateral triangle described on one side of square is equal to the half of the area of equilateral triangle described is one of its diagonal हमें क्या प्रूव करना है पहले यह देखो prove that the area of equilateral triangle एक equilateral triangle का area किसके equal होना चाहिए described on one side of square is equal to यह हमारे पास एक equilateral triangle है और यह एक side होगे जिससे हमने बना रखें is equal to किसके equal होगा half the area of the equilateral triangle equilateral triangle के area के half के equal होगा described is one of its diagonal जो इसके diagonals के उपर draw कर रखी हमने उसके half के इसका यह जो हमारे पास है DACF यह हमारे पास है इसका हमारे इसका ग्राफ कर देंग तो वो किसके equal आजेगा इसके equal आजेगा यह हमें प्रूव करना है देखो ABCD हमारे पास क्या है के square है और उसी के अंदर BEC हमारे पास क्या है के equilateral triangle है जिसके अंदर BC हमारे पास base है और ACF हमारे पास क्या है एक triangle है और equilateral triangle है, जिसके अंदर AC हमारे पास क्या है कि diagonal है, इसमें तो BC हमारे पास side थी, जो base है और इसमें diagonal पर base है, हमें प्रूव करना है area of triangle BCE, किसके equal है, इस triangle के half के equal है यह प्रूव करना है, अब ABCD हमारे पास क्या है कि square, तो square से हम क्या निकाल देंगे, diagonal निकाल देंगे, कैसे AC निकालने के लिए हम क्या करेंगे, सब इस sides equal है, तो क्या ले लिए, एक हमने triangle ले ली, in triangle ABC, अगर ABC हमारे पास एक triangle है, तो इसमें क्या लिख देंगे, AC का square किसके equal होगा, AB square plus BC square के, AC square is equal to AB square plus BC square, AC square है, Z is, अब AB और BC दोनों equal हैं, क्योंकि square की side equal होती है, तो AB की जगे भी मैंने क्या रख दिया, BC square plus BC square, क्या आजएगा, 2 times of BC square, square से को जब इदर ले के आएंगे, तो root हो जाएगा, तो इसका तो root cancel हो जाएगा, बढ़ 2 के उपर क्या लग जाएगा, root AC is equal to root 2 BC, अब root 2 BC के equal आगया है, यह हमारे पास है, इन triangle BCE, अब triangle BCE and triangle ACF, दोनों के अंदर are equilateral, then angle inside are same, यह दोनों हमारे पास क्या है, equal है, तो अगर दोनों equal है, तो angle भी same होंगे हमारे पास है, कैसे देखो, यहाँ पर जो angle बनेगा, वो यहाँ आएगा, और यहाँ जो बनेगा, वो यहाँ आजएगा, हमारे पास क्योंकी alternate दिखा देंगे ना, तो इसी से यह angle इसके equal हो जाएगा, और यह angle इसके equal हो जाएगा, तो यह दोनों angle equal हो जाएगा, मैंसे प्रूव कर देंगे इसको, अब triangle BCE, सिमिलर है किसके ट्रैंगल ACF के, और सिमिलर है तो दोनों के area के लिए formula लगा देंगे, ट्रैंगल BCE upon area of triangle ACF, अब देखो दोनों में से कोई भी एक side के जरूर तो होती है, तो यहाँ से तो हमने क्या ले लिया, BC ले लिया, यहाँ से क्या ले लिया, AC, तो BC का square upon AC का whole square दोनों का ले लिया, अब BC का square as it is है, और AC है वो हमारा किसके एक वला आया था, root 2 BC के, इसका square कर देंगे, अब BC का square as it is जा जाएगा, और root 2 BC का कर देंगे, तो क्या आजएगा 2 BC square, BC square से cancel, तो क्या आजएगा 1 by 2, area of triangle BCF upon area of triangle ACF is equal to 1 by 2, इसको हम opposite side ले के हैंगे, तो multiply हो जाएगा, area of triangle BCE is equal to 1 by 2, area of triangle A, ACF के equal, next है हमारा पास 8th, triangle ABC and triangle BDE are 2 equilateral triangles, हमारा पास 2 triangles दे रखी हैं, ABC, ABC triangle दे रखी हैं और BDE, such that D is the midpoint on BC, D हमारा पास midpoint है BC का, ratio of the areas of triangle ABC and ABDC, और दोनों की ABC और BDE, यह हमारा पास हैं, दोनों की जो area हैं हैं उसका ratio निकालनी कैसे, दोनों similar हैं हमारा पास equal triangle, equilateral triangle हैं, तो similar होंगी किसी ना किसी ratio में, triangle ABC and BDE are equilateral triangle, then triangle ABC है, वो similar हो जाएगे triangle BDE के, और BC है, वो किसके equal है, जो BC है, वो किसके equal है, अगर यह midpoint है, तो इसके half के equal हो जाएगा, तो BC है, वो किसके equal हो आजाएगा, 2 times of way, BD के equal, तो area of triangle ABC upon area of triangle, BDE is equal to, अब ABC में से तो हमने क्या ले लिया, BC ले लिया, और यह जो triangle है, इसमें से हमने क्या ले लिया, BD ले लिया, तो क्या आजेगा, BC square by BD square, अब जो BC है, वो किसके equal है, 2 times of way, BD का square upon, और BD as it is, BD square, इसको square करेंगे, 4 BD square by BD square, इससे यह cancel, तो क्या आजेगा, 4 by 1 आजेगा, हमारे पास, इसको हम क्या लिख देंगे, 4 ratio 1, यह हमारे पास, option number C, next हमारे पास, question number 9, side of two similar triangles, are in the ratio, 4 ratio 9, कोई भी हमारे पास, 2 similar triangles है, उनकी side की ratio, दे रखिए अरिया निकालना है, तो जब हमें side की ratio, side दे रखिए, तो एरिया निकालने में, हम क्या खरते हैं, उसका square करते हैं, हम side के, तो area of first triangle, by area of second triangle, is equal to, first triangle है, उसकी side क्या है, 4 और second की क्या है, 9 तो 4 square by 9, square 4 का square 16, 9 square 81, और जब इसको ratio में लिखेंगे, तो क्या हैगा, 16 ratio 81, यह हमारे पास, option number D, यह थी हमारी exercise 6.4, okay, thank you,